जय हिंद। तो कैसे हैं आप लोग? बढ़िया भाई। अगर आप में से कोई भी स्टूडेंट RAIWAY EXAM के लिए प्रिपरेशन कर रहा है तो आज वाली क्लास बड़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। एक खूबसूरत सा टॉपिक है जहां से हर एक एग्जाम में सवाल आते हैं और आपके रेलवे के एग्जाम में तो एक नंबर पक्का हो जाता है। रेलवे के एग्जाम की बात करें तो चाहे ग्रुप डी का हो या फिर एनटीपीसी का हो, आरआरबी का हो, आरआरसी का हो, कोई भी एग्जाम हो, उस एग्जाम को क्लियर करने के लिए ऑनलाइन पेपर्स होते हैं, सीबीटी 1, सीबीटी 2 करके ऐसा। अब जितने भी ऑनलाइन एग्जाम्स होते हैं, कुछ जो केवल एक लेवल के होंगे, जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस आते हैं, जैसे ग्रुप डी सीबीटी एक ही होगा। बाकी कुछ एग्जाम्स होंगे जिसमें दो दो लेवल के एग्जाम होंगे और कुछ एग्जाम होंगे जो दो लेवल के एग्जाम के बाद भी आपसे साइको, इंटरव्यू या टाइपिंग और ऐसी स्किल मांगी जाती है। लेकिन ये जो एग्जामिनेशन होता है ऑब्जेक्टिव टाइप, जिसको ऑनलाइन पेपर के रूप में आप देंगे और जैसा ऑफलाइन पेपर होता है सेम वैसा, आप उसको क्लियर करने के लिए, क्रैक करने के लिए आपके पास में अगर चार सब्जेक्ट की नॉलेज अच्छी है तो फिर आप उस एग्जाम को क्लियर कर लेते हैं, रेलवे का कोई भी एग्जाम। वो चारों सब्जेक्ट में से है मैथ्स, रीजनिंग, साइंस और जीके जीएस। कुछ एग्जाम हैं जिसमें साइंस अलग से नहीं पूछा जाता, ठीक है, बाकी तीन ही सेगमेंट हैं, लेकिन यही चार इंपॉर्टेंट रोल अदा करते हैं आपके सिलेक्शन को लेकर के रेलवे के एग्जाम में, ठीक है। इन सभी चारों सब्जेक्ट की इंडिविजुअल आपको क्लासेस सिस्टमेटिक तरीके से पूरी तरह से कंप्लीट रेलवे के रिकॉर्डिंग मिल रही है आपके अपने EXAM COACH एप्लीकेशन पर भी और EXAM COACH यूट्यूब चैनल पर भी। यहां पर दिए गए नंबर पर आपको केवल मैसेज करना है अपना नाम और किस एग्जाम के लिए प्रिपरेशन करना है उसका नाम लिख करके जुड़ जाइए फटाक से अपने रेलवे के एग्जाम के लिए उस वाले बैच में। जानिएगा यहाँ पर जो बैचेस आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं ये इतनी मिनिमम कॉस्ट में है, जितनी वीडियोस नहीं है उससे उससे कम दाम में आपको पूरी क्लासेस प्रोवाइड करी जा रही हैं। मैथ्स की क्लासेस आपको मिलेंगी 250 घंटे के आसपास, 250 वीडियोस के आसपास जाकर के। ऐसे ही रीजनिंग, ऐसे ही साइंस, ऐसे ही जीके जीएस, और जितनी वीडियोस नहीं है उससे कम कॉस्ट में आप ये चीजें प्रोवाइड कर रहे हैं, आप ये चीजें प्राप्त करेंगे, समझ रहे हैं। तो जल्दी से जल्दी इस वाले नंबर पर आप व्हाट्सएप करिए, जुड़ जाइए अपने EXAM COACH के साथ और चार चांद लगा दीजिए अपने सिलेक्शन को लेकर के। आइए आज की क्लास यहीं से शुरू करते हैं। तो आज की क्लास में हमने बताया कि एक नंबर आपका पक्का होने वाला है क्योंकि टॉपिक चलने वाला है डेसिमल को लेकर के। डेसिमल की स्टार्ट करते हैं यहीं से, अभी से। पूरी क्लास को आखिरी तक देखना, मैं यकीन दिला रहा हूं आपका एक नंबर इस क्लास से पक्का होकर जाने वाला है। छोटी क्लास होगी लेकिन इस छोटी क्लास में आप बहुत कुछ सीख जाएंगे। शुरुआत करते हैं दशमलव क्या कहता है। दशमलव ऐसे नंबर को हम बोलते हैं जिसका जो बेस हो अर्थात हर हो, डिनोमिनेटर हो, वो 10 के स्क्वायर के रूप में हो। इसका बेस कैसा हो, 10 के स्क्वायर के रूप में हो। अब अगर 10 के स्क्वायर के रूप में है तो जैसे 10 है, 100 है, 100 है, थाउज़ेंड हो जाए, टेन थाउज़ेंड हो जाए, डिनोमिनेटर में दस का मल्टीपल हो, दसवां मल्टीपल हो, ठीक है। तो वैसे नंबर को आप उसको बोलेंगे दशमलव। ऐसे में क्या होता है, अगर डिनोमिनेटर में एक बार जीरो आता है, हम भाग दे रहे होते हैं तो हम एक डिजिट हटा करके दशमलव लगा देते हैं ऊपर। बेसिक आप जानते हैं, हमें सीखना है कितने टाइप का होता है, और फिर इसमें से एक खास टाइप का दशमलव है जिसको हम कहते हैं रिकरिंग डेसिमल, आवर्ती दशमलव। इससे सबसे ज्यादा सवाल आपके एग्जाम में आता है। तो जानिएगा, दशमलव पूछा जाए कितने प्रकार का होता है तो आप कहेंगे टोटल दो टाइप का। पहले को हम बोलेंगे टर्मिनेटिंग डेसिमल अर्थात शांत दशमलव, दूसरा होता है नॉन टर्मिनेटिंग अर्थात अशांत। टर्मिनेटिंग डेसिमल में या शांत दशमलव में आपके जो नंबर्स आते हैं वो ऐसे आते हैं कि दशमलव के बाद में आप डिजिट को गिन सको, जैसे जीरो दशमलव तीन, one point eight, three point one four, ten point three four seven, यहाँ पर eight point one zero three nine. मतलब आपके पास में ऐसे दशमलव नंबर होंगे जो कि दशमलव के बाद वाले डिजिट को आप गिन सको। बात समझ में आ रही? टर्मिनेटिंग इसलिए बोला जाता है क्योंकि इस नंबर को हम चाहें तो दशमलव यहाँ से टर्मिनेट कर सकते हैं, खत्म कर सकते हैं। हालाँकि खत्म तो इसमें भी कर सकते हैं, इसको इसमें काहे रखा गया हम भी नहीं जानते हैं, ठीक है। समझिए मेरी बात, यहाँ पर जिस भी दशमलव में दशमलव नंबर में से दशमलव आप टर्मिनेट कर सकते हो उसको कहेंगे शांत दशमलव या टर्मिनेटिंग डेसिमल। जैसे हम आपसे कहें कि चलो इसको टर्मिनेट करके दिखाओ तो आप ये कह सकते हैं कि जीरो दशमलव तीन का मतलब था थ्री अपॉन टेन, कोई दिक्कत? दशमलव के बाद जितने डिजिट हैं डिनोमिनेटर में वन के बाद में हम उतने जीरो चिपकाते हैं। अगर एक भी डिजिट नहीं है तो जीरो नहीं लगाते हैं। जैसे अगर मैं कहता दो लिखा है, चलो इसको बदलो, तो आप कहते हैं इसको लिख सकते हैं दो बटे एक, ठीक है, नहीं जीरो लगाएँगे। बट अगर दशमलव के बाद एक भी डिजिट है तो एक जीरो। यहाँ पर एक डिजिट था तो इसमें भी एक जीरो, मतलब एटीन अपॉन टेन, इसको लिख सकते हो थ्री वन फोर। डिनोमिनेटर में कितने जीरो लगेंगे, जो कि दो डिजिट थे तो दो बार जीरो। इस लास्ट वाले नंबर की बात करते लिख सकते थे आठ एक जीरो तीन चार, और यहाँ पर वन के बाद में कितने जीरो हो जाते, चार जीरो। बात समझ में आई? तीसरे नंबर को भी नहीं बदला। अब देखते हैं नॉन टर्मिनेटिंग में कैसा दशमलव आता है। बात समझिएगा, टर्मिनेटिंग डेसिमल ऐसा दशमलव जिसमें दशमलव के बाद के डिजिट को आप गिन सको, इसमें एक है, इसमें दो अंक हैं, इसमें तीन, इसमें चार है। लेकिन नॉन टर्मिनेटिंग में आप डेसिमल के बाद डिजिट को गिन नहीं सकते कि टोटल कितने हैं, या इन्फिनाइट टाइम तक होंगे, ठीक ना। तो ऐसे नंबर्स को हम बोलेंगे कि ये नॉन टर्मिनेटिंग में आएँगे या अशांत दशमलव में आएँगे। बट फिर अशांत दशमलव दो टाइप का बटता है, एक को हम रिकरिंग बोलेंगे या फिर रिपीटिंग बोलेंगे, दूसरे को नॉन रिकरिंग या नॉन रिपीटिंग बोलेंगे। आवर्ती से मतलब समझिएगा कि ये नंबर बार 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 रिपीट कर रहा हो, लेकिन कहां पर, दशमलव के ठीक बाद। डेसिमल के बाद में यहाँ पर तीन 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 है, बार बार रिपीटिशन हो रहा, इन्फिनाइट टाइम तक भी रिपीटिशन होगा, ऐसे नंबर्स को हम कहेंगे आवर्ती। एक चार एक चार एक चार का रिपीटिशन, यहाँ पर चार तीन सात दो है, लेकिन रिपीटिशन किसका है, सात दो का, सात दो का, सात दो का। और अनावर्ती या नॉन रिपीटिंग डेसिमल को हम बोलेंगे अनावर्ती। नॉन रिपीटिंग कैसा नंबर होता है, जिसमें दशमलव के बाद में डिजिट की पुनरावृत्ति ना हो। देखिए इन दोनों नंबर में, इन दोनों नंबर्स को पहचानने के लिए सिर्फ इतनी बात याद रखिए। जानते हैं क्या?
अगर आपको ये पता चल जाए कि दशमलव में बाद में जहां से डॉट डॉट शुरू हुआ वहां पर कौन सा नंबर आएगा, मैं बताऊं पूछूं यहां पर कि बताओ क्या आएगा, तो आप कह देंगे सात दो। जैसे पता चल जाए कि यहाँ सात दो आएगा मतलब ये आवर्ती। हम पूछें इसके बाद क्या लिखा हो सकता था तो आप कहते तीन, मतलब ये आवर्ती। लेकिन जब आपसे मैं पूछूं यहां पर बता दो कौन सा नंबर हो सकता है और आप नहीं बता पाओ तो इसका मतलब है वो नॉन रिकरिंग। बात समझ में आई? ये तो हो गई बात है कि दशमलव कितने प्रकार का होता है। अब आते हैं किन नंबर्स को आप फ्रैक्शन में बदल सकते हो उसको देखते हैं। देखिए ये जो नंबर था बाबू, इस नंबर को तो आपने फ्रैक्शन में बदल के देखा, लेकिन इसको जब आप बदलना सीखोगे तो लिख सकते हो इसको एक बटे तीन, दूसरे वाले नंबर को लिख सकते हो तीन सही चौदह बटे निन्यानवे, लास्ट वाले को लिख सकते हो अट्ठारह सही अट्ठारह सही, यहां से घटाओगे तो आएगा ट्वेंटी नाइन। यस करेक्ट, बहुत सही आंसर है, ट्वेंटी नाइन बाई नाइनटी नाइन। अब आप बात समझिए, ये मैंने कैसे लिखा, ये मैंने कैसे लिखा, ये वाला कैसे लिख दिया, इस चीज के लिए आज की क्लास शुरू होने जा रही है, ठीक है। हम लोग आज की क्लास में इसके बारे में पढ़ेंगे कि आखिर कैसे हम रिकरिंग डेसिमल को फ्रैक्शन में बदल सकते हैं। बदल सकते हैं, कैसे बदल सकते हैं देखते हैं। लेकिन मैं आपसे पूछूं कि यहां पर बताना, अगर हम दशमलव हटाएंगे तो दशमलव हटाने के बाद डिनोमिनेटर में एक के बाद कितने जीरो लगा सकते हैं बता सकते हो, या एक के बाद नहीं कितने नौ लिख सकते हैं बता सकते हो, नहीं। और जिन नंबर्स को आप मेरे बाबू फ्रैक्शन में नहीं बदल सकते वैसे नंबर को कहा जाता है इरेशनल नंबर। मतलब ये वाला पार्ट आपका आ जाएगा अपरिमेय संख्या इरेशनल में, और जिसको आप फ्रैक्शन में बदल सकते हो जैसे ये दोनों हैं तो इन नंबर्स को हम कह देंगे परिमेय में। परिमेय और अपरिमेय के लिए आप लोगों ने अभी तक अलग फॉर्मेट पढ़ा होगा, है कि नहीं? मैं आपको कुछ अलग पढ़ा रहा हूं, आप बात समझिएगा। ये एनसीईआरटी की लैंग्वेज है जो मैंने बताई है, आज से नहीं, ये वैदिक मैथ से चलती आ रही है। इरेशनल और रेशनल नंबर को अगर आपको पहचानना है तो आप ऐसे पहचानना कि जिस भी नंबर में डेसिमल के बाद में डिजिट का रिपीटिशन नहीं हो रहा हो और इन्फिनाइट तक हो तो वो कैसे में आ जाएगा, अपरिमेय में। कुछ लोग कहेंगे आपने पढ़ा होगा कि जैसे जिसका स्क्वायर रूट नहीं निकाल सकते हो और स्क्वायर रूट में है तो उसको हम अपरिमेय कह देंगे। इसलिए कह देंगे क्योंकि दो का जब आप स्क्वायर रूट निकाल रहे होते हैं और आप याद रखते हो 1.414 तो ये एग्जैक्ट नंबर नहीं है। 1.414 तो केवल कैलकुलेशन के लिए है। रियल नंबर क्या था कि जीरो रूट टू का जब स्क्वायर रूट निकालोगे तो वो भी 1.414 करने के बाद उसके बाद और भी नंबर आएंगे, non repeating non terminating decimal number आएगा, तो इसलिए ऐसे नंबर्स को हम इरेशनल बोलते हैं, ठीक है। आइए आज की क्लास को शुरू करते हैं जिसमें हम लोग सीखेंगे कि आवर्ती दशमलव को हम लोग कैसे फ्रैक्शन में बदल सकते हैं। टोटल चार टाइप का सवाल होगा, एक एक करके सबको समझते हैं, ठीक है, एक एक करके सबको समझते हैं। समझिए मेरी बात, आवर्ती दशमलव आता कब है? जैसे मैं आपसे बोलूं कि बाबूजी दो को जरा भाग दे दो तीन से, तो आप फटाक से कहेंगे कि इसका मतलब हुआ दो बटे तीन, यही ना बोलेंगे। अब अगर दो बटे तीन हुआ तो इसका मतलब तो यही था ना कि दो को तीन से भाग देना है। तो जब आप भाग दे रहे होंगे तो आप कैसे भाग दोगे? आप ऐसे करोगे ना कि डिवाइड तो होना नहीं है, तो जीरो टाइम भाग दिया, थ्री जीरो या जीरो, बचा क्या दो। अब हम दशमलव लगाएंगे, जीरो बढ़ाएंगे, भाग देंगे, तीन छह अट्ठारह, यहाँ क्या बचा दो, फिर से जीरो बढ़ाओगे, तीन छह अट्ठारह, फिर से दो बचा, जीरो बढ़ाओगे, तीन छह अट्ठारह, ऐसा बार बार करते रहेंगे। बार बार यहाँ पर क्या मिलता रहेगा दो दो, और बार बार यहाँ क्या मिलता रहेगा छः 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 छः। बात समझ में आ रही है? तो जब ये वाली बात समझ में आई कि इसका रिजल्ट हो जाएगा जीरो दशमलव सिक्स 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 ऐसा इनफाइनाइट टाइम तक, तो मैथ्स में कहा गया कि इस नंबर को बार बार इस तरह से लिखने से अच्छा है आप ऐसे नंबर को ना एक बार लिखो जिसका रिपीटिशन हो रहा हो, सिर्फ एक बार लिखिए, उसके ऊपर सिंबल लगा दो ये वाला, और इसको हम पढ़ेंगे जीरो डेसिमल सिक्स सिक्स पे बार है। ऐसे नंबर को कहा जाएगा बार डेसिमल नंबर है, चूंकि ये वही वाला रिकरिंग डेसिमल ही, और ऐसे नंबर को हम कह देंगे कि ये रिपीटिंग डेसिमल है या फिर रिकरिंग डेसिमल है। बात इतनी समझ में आई? अब यहां पर हम लोग उल्टा सीखेंगे। उल्टा मतलब, उल्टा मतलब ये कि जब आपको फ्रैक्शन मिला तो आपने बार डेसिमल में बदल के दिखा दिया। अब उल्टा सीखना ये सबके लिए आसान रहेगा क्योंकि आप भाग दे करके बता दोगे, कुछ एक्स्ट्रा नहीं है। लेकिन अब हमें सवाल ये करना है कि जब बार डेसिमल मिल जाए तो हमें फ्रैक्शन में बदलना हो, हम कैसे बदलेंगे, इस पर बेस्ड टोटल चार टाइप का सवाल बनेगा। कितने टाइप का सवाल बनेगा टोटल? चार टाइप का। ठीक है, आइए देखते हैं, सीखते हैं चीजों को। आइए समझने की कोशिश करते हैं चीजों को। देखिए शुरू करें। ठीक है, अब इस पर टोटल चार टाइप का बनेगा ना। पहले टाइप पर आते हैं। पहला टाइप आपका ये कहता है कि जैसे जीरो दशमलव सात सात पे बार है, इस पर बताइए। मैं आपको पहले टाइप बता दूं। पहला टाइप ये रहेगा जिस, जिसमें दशमलव के बाद चाहे जितने डिजिट लिखे हो सब पे बार हो, पहला टाइप हो गया। दूसरा टाइप होगा कि दशमलव के बाद कुछ संख्या पे बार हो, कुछ पे ना हो। ठीक है। तीसरा टाइप होगा कि इसके पहले भी कोई नंबर हो, जैसे आठ दशमलव सात तीन एक, उसके पहले भी कोई नंबर हो, तीसरा टाइप हो जाएगा। और हमारा लास्ट टाइप होगा कि जब इसी में मतलब ऐसा कुछ नंबर कर दें ऐसा, और फिर एक नंबर और आपको दे दिया जाए और आपसे कहा जाए इनके बीच में जोड़ लगाइए, घटाइए या भाग दीजिए या गुणा कीजिए, उस पर बेस्ट सवाल बनते हैं। तो टोटल चार टाइप का हो जाता है। सीखेंगे बड़े बेसिक तरीके से। कुछ सवाल इन टाइप्स में ऐसे होंगे, इन टाइप्स में कुछ सवाल ऐसे होंगे जो जुगाड़ से लगेंगे और कुछ ऐसे होंगे जिनको बेसिक से लगाना है। याद आपको ये रखना है, अभी लास्ट टाइप जब आप कर रहे होंगे इसका सबसे आखिरी खतरनाक टाइप, तब आपको याद आएगा यही वाला बेसिक जो हमने बताया कि इस वाले बार डेसिमल का मतलब है भैया कि उस वाले डिजिट का बार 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 रिपीटिशन होना। जैसे अगर हम आपसे कहें कि लिखा हो 3.143, इस पर एक चार तीन पे बार है, क्या है चार तीन पे बार। अब बताना इसको अगर हम एक्सपेंड करेंगे तो क्या लिख सकते हैं?
अगर इस नंबर को हमने एक्सपेंडेशन किया, इसका किया, तो हम लिख सकते हैं 3.143 हो गया। रिपीटिशन किसका हो रहा, तो आप कहेंगे चार तीन का, तो मुझे एक नहीं, मुझे चार तीन चार तीन चार तीन ऐसे लिख देना है, ठीक है। चार तीन चार तीन चार तीन का रिपीटिशन लेकर के आना है। क्लियर? जहर मस्त लल्लन टाप, फटाक से बताइए, कोई दिक्कत किसी को नहीं? अब जब इससे कोई दिक्कत है नहीं तो देखिए पहले टाइप पर आते हैं, यहां से शुरू करते हैं, धीरे धीरे सारी चीजों को और क्लियर करते हैं। जीरो दशमलव सात सात पे बार है और मुझे बताना है, आप सबको बताना है कि इसको फ्रैक्शन में हम लोग कैसे बदलेंगे, फ्रैक्शन में कैसे बदलेंगे। देर हो गया, देर हो गई, दो मिनट रुक जाओ, पांच मिनट हो गया होगा, निकल रहा हूँ। देखिए अब अगर हमें इसको बदलना है फ्रैक्शन में तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, बेसिक चाहते हो, जुगाड़ चाहते हो, हमसे बताओ कि क्या चाहते हो, आप दोनों सीखते हैं। तो सबसे पहले हम लोग इस सवाल का देखेंगे होम्योपैथिक इलाज। कौन सा इलाज भाई? होम्योपैथिक। होम्योपैथिक मतलब है बेसिक। तो आप पहले इसको मान लेना कि माना, ये मैं इसलिए बता रहा हूं कि अगर आप में से किसी को कहीं पढ़ाना हुआ तो आप इसको देख के पढ़ा भी सकते हो, कोई पूछे कि ऐसा जुगाड़ कैसे आता तो उसको बता भी सकते हो। मान लेंगे कि ये सारे नंबर जो था, ये वाला नंबर, ये वाला x के बराबर में था, सो x बराबर जीरो दशमलव सात। इसका मतलब आप समझ रहे हैं कि x बराबर जीरो दशमलव सेवन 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 था, यही ना, बार डेसिमल का मतलब यही है। अब अगर मुझे इस वाले दशमलव को एक डिजिट खिसकाना है तो मैं यहाँ पर क्या करूंगा, मल्टीप्लाई। क्या करूंगा, मल्टीप्लाई। मतलब हम लोग क्या करेंगे, दस से गुणा। अब अगर हमने दस से गुणा किया तो दस से गुणा करने पर हमें क्या मिलेगा, जहां पर x है वहां पर हो गया टेन टाइम्स ऑफ x। इधर मैं देखूं तो एक डिजिट खिसकेगा, ये ये हो जाएगा seven point seven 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 ऐसा। कोई दिक्कत है नहीं। इसको अगर मैं ब्रेक करूं, तोड़ूं, तो मैं इसको लिख सकता हूं सेवन प्लस जीरो दशमलव सात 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 सात। कोई दिक्कत बताइए। ये था टेन टाइम्स ऑफ एक्स, दस एक्स हो गया बाबू, यहाँ पर सात है। इस पूरे नंबर के बदले में हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ पर हमने देखा था एक्स लिखा था तो सेवन प्लस एक्स, एक्स इधर लाओगे घटेगा, हो जाएगा नौ बार एक्स, नौ बार एक्स बराबर सात, तो एक्स बराबर हो जाएगा सात बटे में नौ। बताइए कोई दिक्कत? Seven upon nine is the correct answer of this question. Clear भैया, जहर भैया, प्लीज बताइए, कोई कष्ट कोई परेशानी नहीं ना? अब चीजों को और समझते हैं। देखो इतनी बात होगी तो ये तो आपके सवाल का हो गया बेसिक तरीका। अब अगर हम जुगाड़ समझते हैं कि सवाल को हम अगर ट्रिक से देखें तो कैसे लगाएंगे। देखिए सबसे पहले आप एक काम करिएगा, बहुत बेसिक चीज बताने जा रहे हैं।
अभी बता दें, अगले पेज पे बता दें। अभी बता दी कि अगले पेज पर। आओ, अगले पेज पर, क्योंकि बार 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 में मैं उसी चीज़ को दिखाता रहूँगा आपको, ठीक ना, समझ रहे हैं? अब अगर हम देखते हैं कि टाइप वन का ये जो सवाल था, इस टाइप वन वाले क्वेश्चन को हम लोग बेसिक से कैसे देखेंगे, तो देखिएगा, देखो हमने कहा कि जीरो दशमलव सात है, सात पे बार है, जुगाड़ देखो जुगाड़। सबसे पहले आप दशमलव हटा दो, बार हटा दो, वो नंबर लिख दो, क्या लिख दो, सात। वो दशमलव हटा देंगे, बार हटा देंगे, वो नंबर लिख देंगे सात, और उसके बाद जितने डिजिट पे बार है वो गिनो। एक अंक पे बार था तो एक बार यहाँ पर डिनोमिनेटर में नौ लिख देंगे, खत्म। बात समझ में आई? एक बार और देखो, यहाँ पर होता अगर जीरो दशमलव तीन चार इन तीनों दोनों पे बार होता, लिख सकते थे थ्री फोर बाई दो बार नौ। समझ में आ रहा? जितने डिजिट पे बार हो उतनी बार नौ। लिखा होता नंबर जीरो दशमलव आठ एक तीन, ऐसा होता तो हम क्या लिखते, आठ एक तीन डिनोमिनेटर में ट्रिपल नाइन। बात समझ में आ रही है? जितने डिजिट पे बार होगा उतनी बार यहाँ पर क्या रखेंगे, क्या लिख देंगे, नौ। ठीक है। अब ये जब बार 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 नौ लिखेंगे, हो सकता है ऊपर वाली संख्या नीचे वाली संख्या से क्या हो रही हो, डिवाइड। अगर डिवाइड हो रही होगी तो उसको हम काट भी देंगे। ठीक है, जीरो दशमलव वन जीरो फोर नाइन, इस पर भी बार लगा है, इसको लिख सकते हैं one zero four nine upon चार बार नौ। अभी भी कोई दिक्कत हो तो बताइए प्लीज। नहीं, चलो भाई बात क्लियर है। तो टाइप वन के सवाल सभी लगा लेंगे। अब ये जो बार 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 नौ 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 आ रहा है वो कैसे आ रहा है, इसके लिए जब आप दो डिजिट का नंबर लोगे ना पता चल जाएगा। जैसे हम कहें यहाँ पर सेवेंटी वन होता, तीनों दोनों पे बार होता तो बार बार सेवेंटी वन आता कि नहीं आता? फिर आप क्या करते, दस के बजाय सौ से गुणा करते। जब आप सौ से गुणा करते तो इधर क्या बनता बाबू, सौ बनता। इधर आता seven one seven one seven one seven one ऐसा आता। Seventy one plus seven one seven seven ऐसा आता, ऐसा आता। फिर सेवेंटी वन इसकी वैल्यू तो एक्स हो जाती, इधर घटाते तो आता ninety nine times of x, ninety nine x. फिर हम जब इसको भाग दे रहे होते, मतलब क्रॉस मल्टीप्लाई कर रहे होते, तो हमें मिलता इस साइड में तो सेवेंटी वन और क्रॉस मल्टीप्लाई करके नीचे आ जाता ninety nine, seventy one upon ninety nine. Clear भैया, बताइए, क्लियर ना बाबू? बस बहुत बढ़िया है। ठीक है, आगे बढ़े, आइए अब जरा आते हैं टाइप सेकंड के क्वेश्चंस पर। टाइप सेकंड के सवालों पर मुझे पता है कि आप लोग समझ चुके होंगे। टाइप सेकंड क्या कहता है, इस चीज को समझने की कोशिश करते हैं। टाइप सेकंड ऐसे सवाल में आएँगे जिसमें आपको, अब मैं बेसिक नहीं, अब मैं जुगाड़ बताऊं क्योंकि आपको भी पता चल गया कि सर जी वो बेसिक सही नहीं था।
जुगाड़ ही ज़्यादा सही था, उससे हम लोग सवालों का आंसर ओरली देख के बता सकते हैं। देखिए टाइप सेकंड क्या कहता है, इस चीज को जरा ध्यान से देखने की कोशिश करिए और बतलाइएगा। टाइप सेकंड ऐसे नंबर्स होंगे जिसमें दशमलव के बाद में कुछ डिजिट पे बार होंगे और कुछ पे नहीं होंगे, कुछ पे बार होंगे और कुछ पे बार नहीं होंगे। ठीक है, जैसे जीरो दशमलव जीरो दशमलव सात और यहाँ पर होता आठ, यहाँ पर बार है आठ पे। मैं कहता कि इसको भिन्न में बदलिए। चलिए इसको भिन्न में बदलना है, कैसे बदलेंगे जल्दी देखते हैं। बताएं भाई, जीरो दशमलव सात आठ आठ पे बार है, इसको हमें इस सवाल को लगाना है, दिखाना है। देखो इस वाले नंबर को अगर आप चाहो तो x के बराबर में मान लो, बेसिक समझिए, तो लिख सकते हैं जीरो दशमलव सात आठ आठ पे बार है। अगर मैं इसमें दस से गुणा करता, किससे करता, दस से गुणा करता, तो ये नंबर बन सकता था टेन टाइम्स ऑफ एक्स बराबर सेवन पॉइंट एट पे बार। सात प्लस जीरो दशमलव आठ पे बार लिख सकते कि नहीं लिख सकते, बोलो। अरे जोड़ेंगे, लिखा तो वही है। तो दस बार x बराबर सेवन प्लस इसको लिख सकते हो आठ बटे नौ। बोलो अभी टाइप वन का सवाल पर थे कि नहीं थे? थे ना, तो आठ बटे नौ लिख सकते। अब जैसे ही क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे ना, आएगा ये नौ सत्ते तिरसठ प्लस आठ बटे में नौ। क्लियर? मेरे पास जो सवाल का आंसर आया वो आया ten times of x is equal seventy one upon nine था। दस का क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, x is equal seventy one upon ninety. बताइए बात समझ में आई? बात समझ में आई कि नहीं आई? बताइए जी, बात समझ में आई कि नहीं आई? जल्दी बताइए। क्लियर भाई? अब अब आगे देखिए, आगे देखिए, x बराबर तो आ गया seventy one upon ninety, x के बराबर में माना था, मतलब इसको हमने फ्रैक्शन में बदल लिया। अब देखिए चीजों को, और अगर आपको जल्दी से जल्दी लगाना है, क्या बेटा, अच्छा अंदर रखा है वहां पर, हम्म देखिए जल्दी से जल्दी लगाना तो क्या करेंगे, जुगाड़ समझिए कि जब भी कभी इस टाइप का नंबर मिले जिसमें डिजिट के बाद में, मतलब दशमलव के बाद कुछ डिजिट पे बार हो और कुछ पे ना हो, क्या करेंगे हम लोग, सबसे पहले वो नंबर लिख देंगे। क्या करेंगे बाबू, वो वाला नंबर लिख देंगे। डिनोमिनेटर में आएंगे, जितने डिजिट पे बार है उतनी बार क्या लिख देंगे, नौ।
ठीक है, जितने अंक पे बार है। एक्स्ट्रा वर्क ये है कि जितने अंक पे बार नहीं होगा उतनी बार जीरो लगाएंगे। फिर से सुनिए, जितने डिजिट पे बार नहीं होगा उतनी बार जीरो लगाएंगे और लास्ट में इसी ऊपर वाली संख्या से हम इसको देंगे घटा, मतलब सेवन एट है, एट के बाहर था और पूरे नंबर पे किस पे बार नहीं था, सात पे, तो सात घटा देंगे। We get answer is seventy one upon ninety. किसी कोई दिक्कत कोई कष्ट नहीं है, आगे बढ़ते हैं। कोई कष्ट कोई दिक्कत कोई परेशानी होगी बाबू प्लीज बताना, जल्दी बताना। देखिए हमने आपको बताया कि टाइप वन में आपको ऐसे सवाल देखने को मिलेंगे। अगर हम इसके और एक बेसिक पर जाते तो मैंने आपको बताया था जब नंबर्स पर दशमलव में बार नहीं होगा तो उसको हम फ्रैक्शन में इस तरह तोड़ रहे होंगे। जीरो दशमलव तीन होता, तीन बटे दस लिखते, जीरो दशमलव आठ सात होता लिखते एटी सेवन अपॉन में वन डबल जीरो। यही नंबर जीरो दशमलव एक तीन चार होता लिख सकते थे एक सौ चौंतीस बटे में एक के बाद में तीन बार जीरो। ऐसी चीजों को हम लोगों ने क्या किया है, समझा, ठीक है। अब यहाँ जो हमारा दूसरा टाइप है वो इन दोनों का कॉम्बिनेशन है। क्या है? इन दोनों का कॉम्बिनेशन। नहीं समझ पा रहे तो मैं इसलिए बता रहा हूं, फिर से देखो। दोनों के कॉम्बिनेशन से मेरा मतलब है इस वाले का उस वाले का। जैसे अभी हमने आपको एक सवाल दिया था, उसमें था जीरो दशमलव सात आठ बार केवल आठ पे है। सबसे पहले हमें वो नंबर लिखना है, ठीक है। इन दोनों के कॉन्सेप्ट का यूज करो, जितने डिजिट पे बार है उतनी बार नौ ले आओ, जितने डिजिट पे बार नहीं है देख रहे हैं उतनी बार नीचे क्या आता है जीरो, एक पे नहीं था एक बार जीरो, और जिस पे बार नहीं होगा वो वाला नंबर घटाना है, हमारे पास आंसर आ जाना है सेवेंटी वन अपॉन नाइनटी। नहीं समझ पाए होंगे, एक सवाल और देखिए। अगर ये वाला नंबर होता जीरो दशमलव दो पाँच आठ, यहाँ पर बार होता आठ पे, तो हम इसको लिख सकते हैं दो सौ अट्ठावन। घटाएंगे कितना जल्दी बताइए, तो घटाएंगे वो नंबर जिसपे बार नहीं है, हम घटाएंगे पच्चीस। एक डिजिट पे बार है तो एक बार नौ, दो पे नहीं था तो दोनों बार जीरो। क्लियर है? इसको आप सॉल्व कर लीजिएगा। ये भी नहीं आ रहा तो एक नंबर और देखो, जीरो दशमलव दो पाँच आठ था, अगर हम कहते बार यहाँ पर ये तीन पाँच आठ होता, बार यहाँ पर होता इस पे, किस पे, पाँच आठ पे, तो हम क्या करते हैं, हम लिखते तीन सौ अट्ठावन और इसमें से क्या घटाते, जिस पे बार नहीं है, क्योंकि पाँच आठ पे था, तीन पे नहीं है तो तीन घटाइए, दो डिजिट पे बार है तो दो बार नौ लिखिए, एक डिजिट पे नहीं है तो एक बार जीरो, ये हो जाता आंसर घटाने पर जो भी आता। हालांकि लास्ट में इसको अगर कटने वाली वैल्यू होती तो काट भी देते। बात समझ में आ रही है? प्लीज अगर नहीं आएगी तो फिर से बैक करके एक बार और देखिएगा। अभी मैं आपको लेकर के चल रहा हूं टाइप थ्री पर, ठीक है। छोटी सी क्लास में आपका कम से कम एक नंबर तो पक्का हो ही जाना है। यहां से इस टॉपिक को आपको दोबारा उठाना, उठाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब अगर हम देखें कि टाइप जो थर्ड है वो क्या कहता है, टाइप थर्ड क्या कहता है, टाइप थर्ड ये कहता है कि अभी तक आपने दो टाइप के सवाल किए हैं, उन दोनों टाइप में आपने देखा कि दशमलव के बाद सभी डिजिट पे बार हो या दशमलव के बाद में सभी डिजिट में से कुछ पे बार हो या कुछ पे ना हो।
लेकिन दोनों ही टाइप के नंबर में दशमलव के पहले हमेशा ज़ीरो था। अभी अगर कोई और नंबर आ जाता है तो हम कैसे लगाएँगे, इस चीज को सीखने जा रहे हैं। ठीक है, तो हेडिंग है आपका टाइप थर्ड, टाइप थ्री, और इसमें एक सवाल है। सवाल ये कहता है कि अगर आपसे, अगर आपसे ये बोला जाए, ये बोला जाए कि बता देना 8.33 पे बार है, भिन्न में बदलना है। ठीक है, अब पूरा सवाल नहीं लिखते, इसका मतलब ही यही है कि 8.33 पे बार है, इसको हमें फ्रैक्शन में बदलना हो, कैसे बदलेंगे। ध्यान रखिए, इसको आप लिख सकते हो 8 प्लस जीरो दशमलव तीन तीन पे बार, कोई दिक्कत लिख सकते हैं भाई, जोड़ेंगे वही चीज आएगी। फिर से लिख सकते हैं 8 प्लस इसको तोड़ के लिख सकते हो तीन बटे नौ, कोई दिक्कत अभी से नौ नहीं दिक्कत है। अब आप मुझे बताएँ तीन नौ कट सकता है, लेकिन बाद में काटेंगे। यहाँ पर अगर हमने नौ का गुणा आठ में किया, तीन जोड़ा तो नौ अठे बहत्तर और तीन पचहत्तर बटे नौ आएगा, बट सेवेंटी फाइव अपॉन नाइन जब आप भिन्न पढ़ोगे या पढ़ चुके होंगे मेरे से तो आपको पता होगा कि पचहत्तर बटे नौ इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है, अनुचित भिन्न है। ऊपर वाला अंश जो है वो नीचे वाले हर से बड़ा है, तो ऐसे नंबर को इम्प्रॉपर बोलते हैं। अगर ऊपर वाला नंबर नीचे वाले नंबर से बड़ा हो जाता है तो वो वाले नंबर के रूप में आंसर कभी जल्दी दिया नहीं जाता। ठीक है, तो उसको छोड़ो, हम इसको मिश्रित भिन्न में लिखते हैं। जब भी कभी इस टाइप का फॉर्मेट बनता दिखाई दे तो आप एक काम करिए, प्लस वाला साइन हटाइए, दोनों को चिपका दीजिए, लिख सकते हो एट होल्ड थ्री अपॉन नाइन, काट डालूँगा मैं इसको तो आएगा आठ सही एक बटे तीन, मतलब थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन, सो आठ सही एक बटे तीन is the correct answer of this question. बात समझ में आई भाई? नहीं समझ में आई? आओ, नहीं समझ में आई तो एक दो और कर लेते हैं। समझिएगा, अगर नंबर होता 19.793, इन तीनों पे बार है, मैं पूछूँ जल्दी जल्दी बता दो फ्रैक्शन में क्या लिखोगे, तो ध्यान से रखो, ध्यान से सवाल को देखो, सवाल को देखो और रिजल्ट को देखो, आपको आइडिया हो जाएगा। सवाल को देखो, रिजल्ट को देखो, आइडिया हो जाएगा। कैसे कि दशमलव के पहले जो नंबर है वो तो सही के रूप में है, दशमलव के बाद वाला नंबर हम फ्रैक्शन में लिख के चिपका दिए हैं। तो यहाँ पर भी ऐसे ही करेंगे, 19 होल्ड 19 सही, ये जो सात सौ तिरानवे है इसको फ्रैक्शन में बदल के चिपका दो। सात सौ तिरानवे सेवन नाइन थ्री को आपने तोड़ना सीखा है, जितने डिजिट पे बार हो उतनी बार डिनोमिनेटर में लिख देते हैं नौ, इसका मतलब उन्नीस सही सात सौ तिरानवे बटे नौ सौ निन्यानवे। देख रहे हैं, मौखिक आंसर कर सकते हो आप लोग, समझ में आ रहा कि नहीं? देखो इसको लिख सकते हैं, अगर मेरे पास नंबर होता पचास दशमलव सात नौ एक होता, तीनों पे सात नौ तो ये हो चीज चुका, कुछ और ले लेते हैं, हम कहते हैं वन जीरो फोर नाइन होता और सब पे बार मैंने लगाया तो आप लिख सकते हो पचास सही एक हजार उनचास, डिनोमिनेटर में चार डिजिट पे बार था तो चार बार यहाँ पर लिख देते हैं हम लोग नौ। क्लियर भैया? अगर ये नंबर यहाँ पर और होता, नंबर कुछ इस टाइप का होता, नंबर इस टाइप का होता कि इलेवन पॉइंट फिफ्टी सेवन और बार केवल सेवन पे है, पूरे पे नहीं है। तो यहाँ पर बात आई थोड़ा सा दूसरे वाले टाइप का, मिक्स्ड क्वेश्चन टाइप का बना है ना। अब इसको कैसे करोगे, लिख सकते हैं ग्यारह सही, ऊपर लिखेंगे सत्तावन। मैंने आपसे कहा कि जितने डिजिट पे बार पहले पूरा नंबर लिखो, जिस पे बार नहीं होगा उसको घटाएँगे, पाँच पे नहीं था पाँच घटाएँगे, जितने अंक पे बार होगा उतनी बार नौ, जितने डिजिट पे ना हो उतनी बार जीरो। लिख लेंगे ग्यारह सही, सत्तावन माइनस पाँच कितना आएगा, बावन, बावन बटे नब्बे। चूंकि ये और कटेगा बावन और नब्बे, तो और काट दीजिएगा, फिर आंसर कीजिएगा, ठीक है। कोई दिक्कत बाबू, कोई कष्ट नहीं। अब अगर हम आपको बताएं कि सबसे आखिरी और खतरनाक टाइप क्या है, ठीक है, तो खतरनाक टाइप और आखिरी टाइप ये वाला है कि लिखिएगा 18 पॉइंट, ये हम लोग पहुंच गए हैं टाइप किस पर, मुझे आपको सब कुछ समझ में आ गया ना, टाइप थ्री तक सब कुछ समझ गए। 18 पॉइंट अगर नंबर होता फोर फाइव थ्री, मैंने कहा चार तीन पे बार, पाँच तीन पे बार है, और इसमें आपको जोड़ना है नौ दशमलव तीन सात, सैंतीस पूरे पे बार है। चलो जोड़ के दिखाओ। अब जब भी आप इस सवाल के टाइप को जोड़ रहे होंगे तो आपके जो जोड़ने का तरीका होगा वो होगा फ्रैक्शन में बदलने वाला। कैसा बदलने वाला? फ्रैक्शन में बदलने वाला। आप इसको भिन्न में बदलेंगे, आप ये लिखेंगे, मैं आपको बता रहा हूं, ये आपका मेथड है, ये मेरा नहीं है, ठीक है। ये किसका मेथड है मैं यहाँ लिख के दिखा दूं, ये जो बताने जा रहा था मैं, ये आपका मेथड है, ठीक है। मैं अपना वाला भी बचा के रखूंगा, अपना वाला थोड़ी देर बाद या फिर अगली वीडियो में बताएंगे। देखिए आपका मेथड ये होगा कि 18, इसको लिख सकते हो चार पांच तीन को चार सौ तिरपन माइनस में चार बटे में नौ नौ जीरो। कैसे, ये चीज आप जान चुके हो, बताइए भाई, जाने हो कि नहीं जाने हो? आपने इतना समझा है कि इसको लिख सकते हैं 18 पॉइंट या 18 होल्ड चार पांच तीन हमको लिखेंगे, जिस पे बार नहीं वो वाला नंबर घटाएंगे, दो डिजिट पे बार था दो बार नौ लिखेंगे, एक पे नहीं एक बार जीरो लगेंगे, प्लस है, ये लिख सकते हैं नौ सही सैंतीस बटे में निन्यानवे। अब आप समझिए इसको और तोड़ोगे आप, पता है इसको जब आप तोड़ोगे तो आपको पता चलेगा, ऐसे तोड़ेंगे, मैं वो भी बता दूं, आप इस मेथड से लगाओगे बहुत टाइम लगेगा, अभी देखना। नौ सौ नब्बे निन्यानवे और इसको अट्ठारह प्लस कुछ लिखेंगे, अट्ठारह प्लस चार सौ उनचास, ऐसे तोड़ेंगे ना, अठारह प्लस चार सौ उनचास बटे में नौ सौ नब्बे प्लस इसको लिखोगे नौ प्लस सैंतीस बटे निन्यानवे, फिर fraction fraction natural number natural number जोड़ेंगे, टाइम नहीं लगेगा। इससे इजी मेथड ये तो आपका है, इससे लगाओगे टाइम लगेगा भैया, ये गलत नहीं मैंने काट दिया, ये टाइम लेगा, टाइम लगेगा। मैं आपको बता दूं मेरा मेथड अगर आप जानना चाहते हो, अगर आप इसको और अच्छे से लगाना चाहते हो और बेहतरीन तरीके से लगाना चाहते हो, फटाक से आइए यहां पर जो भी पहुंच चुके होंगे जिन्होंने मैसेज किया होगा इस नंबर पर seven three nine eight four three, या ये नंबर छोड़िए, आप इस पर करो जो ऑफिशियल नंबर है। इस नंबर पर जिनका भी कमेंट आया, जिनका भी मैसेज आया कि सर वो वाले मेथड वाली वीडियो की लिंक भेज दीजिए, इस सवाल की वीडियो की लिंक भेज दीजिए, कैसे जल्दी से जल्दी लगाएँगे। जिनका मैसेज इस पर आया, जो ज्वाइन होना चाहते होंगे रेलवे के बैचेस में, वो लोग जरूर करिएगा। साथ ही साथ जिनका मैसेज यहाँ पर आया ना, मैं ये समझूँगा कि आप लोगों ने क्लास यहाँ तक देखी, पूरी क्लास देखी, फिर आपने किया। चलिए ठीक है, तो आज का सेशन इतना ही रखते हैं। क्लास कैसी लगी है प्लीज कमेंट करके बताइएगा। इस वीडियो पर कमेंट करना आपका बनता है, लाजमी बनता है, क्योंकि पूरा कॉन्सेप्ट आप सीख चुके हो। रेलवे के एग्जाम में आपका लगभग एक नंबर पक्का हो जाएगा, मैं बता रहा हूँ। इससे हर एक एग्जाम में, चाहे ग्रुप डी हो, एनटीपीसी हो, सीबीटी वन हो, सीबीटी टू हो, सब में सवाल आता है। तो मैं मिलता हूं आपसे अगली क्लास में। मेरा नाम है राहुल सोनी और मेरे बच्चे मुझे प्यार से सोनी सर सोनी सर बुलाते हैं। अगली क्लास तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।